Thank you sir, मुझी आज बहुत important subject पर बोलने का मौका दिया आज का जो हालत है, हालत को देखते हुए मैं अपनी बात दो पंत्यों के साथ सुरू करना चाहूँगा सेर आज आज आए सामने तो कोई बात नहीं ग्याए पीछे से गुजर जाए तो डर लगता है इंडिया टुड़े के एक रिपोर्ट के हिसाब से पिछले साल पिछले तीन साल में बीस केसे ऐसे आए हुए हैं जिसमेंसे थर्टी चु लोगों को भीड द्वारा मारा गया है और उसमें से सेवेंटी परसंट दलिद और मुस्लिम है लोग है तो इससे हमें पता चलता है कि जो गो रक्षक्त वालों है किस तरह के से हमारे देश में डर और भै का महौल पैदा किये हुए है आपके एक सहेजोगी पार्टी सीप सेना के एक मेंबर ने कहा है कि गो रक्षक के बहाने पाकिस्थान के फुष्ट दलाल इंडिया आकर इंडिया के छबी खराब कर रहे है सही बाद इंडिया के छबी श्रिव नहीं बिद्यसों भी इंडिया के छबी खराब कर रहे हैं गोरक्षा के नाम पर देश में जो लोग गुंडा गड़्डी कर रहे हैं, बेगुणा लोगों को मार रहे हैं, वो मेरे ख्याल से हमारे देश के लिए देश का अतंगबादी हैं. एक इंटर्णस रिपोर्ट की अनुसार, रिलिजियस इंटर्णस के मामले में भारत दुनिया के खोर्ट सबसे खराब देश हैं. सर यह हमारे देश के लिए बहुत चिंता के विशाय हैं और इसको गंबिलतर से हमें लेनी चाहिए. सर, कई मेहनों से हम सब देखी रहे हैं कि देलियों के साथ इस तरीके से अत्याचर हो रहा है, हिमाचल में आप देख लिजिए, गुजरात में देख लिजिए, देलियों को लोगों उने पकट बांग के फीट रहे हैं. और साथ ही साथ भीडियो करके पोस्ट भी कर रहे हैं, लेकिन हमारे जो कानून के रखवाले हैं, काफी देर में, काफी देर में उनकी साथ करवई होती है, जो की काफी दुख की बात है. उएसे ही हमारे मुसलिम भाई लोगे कहीं पर ट्रेन में, भीड में कहीं मार के उनका हत्या कर दे रहे हैं, कहीं पर फीज में गो मास्क सक्क में उनको मार के हत्या किया जा रहे हैं. कहीं पर हमारे मुसलिम भाई लोग लाइसेंज के साथ गोव पेपर कर रहे हैं, लाइसेंज उसके पास है, फिर भी गुरत्से सौवर ने उनके हध्या की जा रही है, इतना ही नहीं, आज कल हमारे ख्रिष्टियन भाईमों में एक दर पैदा हो गया है, ओल इंडिया ख्रिष्टियन काउंसिल के मुताबिक, लास्ट यार, 2016 में, हमारे ख्रिष्टियन भाईयों पर हर 40 घंटे में एक अत्याचर के केस सामने आया है, इसी मेहने, गुवा में 17 रह 18 दिनों में 11 एकसिजन ऐसे हुए हैं, जो कि एक चिस्टिन भाईयों के उपर हुआ है, लोग वहाँ पर जाकर, चर्च में जाकर, चर्च के तोड़ फोड़ किये हुए हैं, इतना ही नहीं, हैज्ड़ाबा के फतिमा चर्च में, सो लोग चर्च में घुशके, लोगों की साथ मार पीट, चर्च में तोड़ फोड़, मदर मेरी के स्टाटू टोड़ना, जीजेस का क्रोस्ट टोड़ना, ये सब चल रहा है, कुछ ख्रिष्टियन भाई लोग साम को मास करते हैं, प्राफना करते हैं, रोले एरियल्स में, वह भी कुछ गुंडालों को जाके उनके साथ दुर्वेहर करते हैं, उसे मार पिट किया जा रहा है, हाली में पंजाब में भी एक पास्टर को हट्ट्यक कर दिया गया, सर, ऐसा सब घटना हमारे इंडिया में बार बार हो रही है, हमें इसी सब्जेक्ट को लास्ट रह भी हम लोग नहां पे चर्चा किये थे, लेकिन हमारे कानून के कमजोरी से मेरे ख्याल से एक घटना औरी बढ़ते जा रहा है, इसका कारण नहीं है कि जो अत्याचर कर रहे हैं, अत्याचरियों को उची ट्याइमें दंड दिया नहीं जा रहा है, सर मेरे ख्याल से उनके खिलाफ करवाई भी उची ट्याइमें नहीं हो रहा है, इसलिए मेरे खाल से एक प्रॉल्मस बढ़ती जा रहा है सर अभी हम सब को सुचना होगा अखिर इसका इलाज क्या है अभी हमारे देश में मौग लिंची के कोई कानून नहीं है इसलिए संसाद और सरकार द्वारा तुरंत इस बारे में कठोर कानून बनानी चाहिए ताकि मौग लिंची को क्लेर ओं में डिफेंड किया जा सके और इसके जेरिये गुस्मानों को टाइम बाउन मैनर में सजा दी जाए मुझे ऐसे लग रहा है कि हमारे देश को यूथ को भी एजुकेश्व के जेरिये प्रिलिजियस टॉलिंस के सिखाने के ज़रूत है अज मैं चला दूँगा कि हमारे एजुकेश्व सिस्टेम सिलावस में इसको रग दिना चाहिए जिसे आनल सर्मा जी ने भी सोशल मीडिया के जिगर कर रहे थे वाटसव को जिगर कर रहे थे आज कल वाटसव पर सोशल मीडिया के ज़रे ही सबसे ज़्यादा नफरत जोट प्रचार किया जा रहा है मेरे ख्याल से उसके जरे भी कई बार वापस में लड़ जाते हैं हमारे कई बार हम लोग देखे भी हैं हमारे मुसलिम भाय के बीज में भी लड़ी हुई है मौब लिंची हुई है तो मैं ही कहना चाहूँगा सरकार को की जितनी भी हमारे सोशल साइट के कमपणियों उनके साथ बात करके एक फिल्टर डेवलोमेंट किया जाए जिससे की हेट में चीजिस रोका जा सके और एक मैं ज़रूरी बात करना चाहूँगा आज हमारे देश में जो भी जिमेदर पद्दू में बैठे हुएं बहुत सारे इसे व्यक्ति हैं जो कि कई बार भड़कव देते हैं और भड़कव भसान से हमारे देशे यूथ सब उनको मनुबल मिलता है और इस कामों में देश्ट हो जाते हैं हमारे पार्टे और हमारे मुख्यमंत्रे से जितनों नभिन परनाइक हमेशा सोचल हर्मोनी के पक्स में रहे हैं महोद है आखिर में मैं इतना ही कहना चाहूंगा किंदर सरकार और राजे सरकार के जो लोग और कानून सिचेशन है उस पर ध्यान देके उसके इंप्रूब करके इस तरके से हमारे मैनोर्टे और दलित मुस्लिम क्रिस्टन भाईयों में उनका बिश्वास वापस आएगा उसके बारे में हमें काम करना होगा थन्याब करना है थैंक यू